देखे सर, हमारा देश सन 1947 को जब आजाद हुआ, तो उस समय देश की सारी व्योस्था आनियंतृत थी, किसी परकार का कोई व्योस्था नहीं थी, और देश में तवाम तरह की बिडम बनाएं, जात धर्म को ले करके तवाम विवाद उत्पन हुआ था, जिसको संगठित करने के लिए, हमारे भीमराम बेटकर जी ने एक सम्मिधान का निमाड किया, और उस सम्मिधान को, हमारे देश वासियों को देने के लिए, आज का ही दिन चुना गया, जिसे हम 26 जनौरी 1950 को मानते हैं, कि हमारा सम्मिधान देश को समर्पित किया गया, और व लच में हम आज गरतन दिवस मना रहे हैं, और सदा मनाते रहेंगे, साथ ही हम बच्चों को यह संदेश देना चाहेंगे, जिस परकार हमारे वलदानियों ने इतनी अहम भूम का निभा करके, अपना जान दे करके, इस देश को सोतंतर कराया, और हमें आज सोतंतर रूप से एक समाज में जीने का हक मिला है, उसको बनाए रखना हमारा सबसे बड़ा करतब्य है, और राष्ट का जो करतब्य है, उसे सब को मान कर चलना चाहिए, उसको मानना चाहिए, और हर देश वासियों को इसका संदेश पहुचाना चाहिए, मैं मनिश चोधरी, परबंधक, द्धाद नगर, एक गरतन दिवश हमारी आजादी का परचार परसार का उसके नियमों को लाओ करने का उसके विधान को लाओ करने का बहुत बाहर दिदा, मैं तो गुलाम देश में पैदा हुआ हूँ, 1940 में मेरा जन हुआ है, जब हम आजाद नहीं थे, गुलाम थे, आज कितनी सुन्दर रूप में आगे बढ़ गई है, हमारा थे, इस कितना आगे बढ़ गया है, इस सच्चेयों को बार बार याद करने के लिए, तमाम चीजों बताने के लिए, हम विधालों में छभी जनरुई को इस वात को बेखु करते हैं, सवारा बनाते हैं, और बच्चो को बार बार में कहता हूँ, देखहू बीटा, हम लोग रहे थे, काफी दूर थे, लोग जा हूँना नहीं चाहते थे, लड़किया नहीं चाहते थे, आज लड़किया उबढ़ कहा रही है, हमारे बिद्र बढ़र बच्चों को शिख्छा के समब्真क में बताते रहते हैं, उनको जितने आधुन सिक्षा प्रावारी लागू है उसको लगाते रहते हैं और बच्चों को हमी साथ सिखाते रहते हैं कि वेटा पढ़ो आगे बढ़ो तो कि विद्याले से विव्यकानन का है प्रेलक्षी पूर्थी करते हैं विश्वमनात पांडे सायका ध्यापपक स्वाइब येकानन इट्टे कॉल्बरक्षी